Hi Guys, आज की इस Video में हम कवर करेंगे Top 50 MCQ question. हमारा टॉपिक है Tally, Tally ERP 9, Tally Prime। आप कुछ भी यूज करते हो, एग्जाम हो या इंटरव्यू, यही क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। अगर आप कहीं ऐसे जगह पे इंटरव्यू देने जा रहे हैं या जाने वाले हैं जहां आपको Tally पे काम करना है, तो आप इन क्वेश्चंस को डेफिनेटली प्रिपेयर करके ही जाइए, क्योंकि आपसे यही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैं आपको उम्मीद दिलाती हूं कि अगर आप Video को लास्ट तक ध्यान से देखेंगे तो आपको इसके अलावा कुछ प्रिपरेशन करने की ज़रूरत ही नहीं है। चलिए आज का Video हम स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है Tally package is developed by. जो Tally पैकेज है वो किसके द्वारा डेवलप हुआ था, इंट्रोड्यूस हुआ था? करेक्ट आंसर होगा second number, Tally Solutions Private Limited के द्वारा ही Tally पैकेज डेवलप हुआ था। अगर आपको किसी क्वेश्चंस का आंसर ऑलरेडी पता है तो कमेंट में लिखते चलिए, नहीं मालूम है तो मैं आपको बताऊंगी ही। सेकेंड क्वेश्चन है हमारा, which option is use to open company created in Tally. देखिए क्वेश्चंस को ध्यान से समझिए कि कह रहा है कि ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो ऑलरेडी क्रिएटेड कंपनी को अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो किस ऑप्शंस का यूज करके आप करेंगे। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, थर्ड नंबर, सिलेक्ट कंपनी को आपको चूज करना होगा। उसके बाद आप एंटर प्रेस करेंगे तो वो कंपनी आपकी ओपन हो जाएगी। ये क्वेश्चन इंटरव्यू में इस तरह से पूछा जाता है कि आप जहां इंटरव्यू देने जाते हैं वहां पे कई सारी कंपनी बनी रहती है, आपको एक कंपनी का नाम बताया जाएगा और कहा जाएगा कि आप इस कंपनी को ओपन कीजिए। तो ओपन करना का, ओपन करने का यही एक मेथड है कि आप उस कंपनी को सिलेक्ट कीजिएगा, उसके बाद एंटर प्रेस कर दीजिएगा तो वो कंपनी खुल जाएगी। लेकिन अगर आपसे कहता है which option is used in Tally to close open company, आप जब भी इंटरव्यू देने जाएंगे तो वहां पे कोई ना कोई कंपनी तो खुली रहेगी, आपसे बोला जाएगा कि आप इसे क्लोज कीजिए, तो कैसे करेंगे? करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर, शट कंपनी आप कर दीजिएगा तो वो जो भी कंपनी खुली हुई रहेगी वो बंद हो जाएगी। Which key is use to print a report. जब भी हम Tally में कोई भी रिपोर्ट को अगर प्रिंट करना चाहते हैं तो किस शॉर्टकट की का यूज करके आप करेंगे? तो इसका करेक्ट आंसर होगा first number, alt plus P. जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो आपके पास प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। Tally में प्रिंट करने का शॉर्टकट की यही है। हम यहाँ पे एम एस वर्ड का बात नहीं कर रहे हैं। एम एस वर्ड में जब भी हम कुछ भी प्रिंट करना चाहते हैं तो आप देखते होंगे कंट्रोल प्लस पी हम प्रेस करते हैं। तो ये चीज आप ध्यान दीजिएगा, वहां पे कंट्रोल प्लस पी मत प्रेस कीजिएगा, आपको प्रेस करना है alt plus P.
In order to delete a voucher press, अगर आप Tally में किसी भी वाउचर को डिलीट करना चाहते हैं तब किस की को प्रेस करके आप करेंगे? इसका करेक्ट आंसर होगा third number, alt plus D press करना होगा किसी भी वाउचर को डिलीट करने के लिए। Stock category and stock group are same. देखिए क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि जो स्टॉक कैटेगरी होता है और स्टॉक ग्रुप होता है, क्या ये दोनों सेम है, सही या गलत? करेक्ट आंसर क्या होगा? सेकेंड नंबर, फॉल्स, गलत है क्योंकि दोनों सेम नहीं होते हैं, दोनों अलग होते हैं। It is possible to use cash और बैंक इन जनरल मोड। क्या को कह रहा है क्वेश्चन कि क्या ये संभव है कि हम कैश या फिर बैंक को जनरल मोड में यूज कर सकते हैं? करेक्ट आंसर क्या होगा? फर्स्ट नंबर, ट्रू, हाँ हम ये कर सकते हैं। Debit note is used for, debit note किस लिए यूज किया जाता है Tally में? करेक्ट आंसर क्या होगा? सेकेंड नंबर, परचेस रिटर्न के लिए हम डेबिट नोट का यूज करते हैं। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि क्रेडिट नोट किस लिए यूज किया जाता है तब इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर, सेल्स रिटर्न के लिए हम क्रेडिट नोट का यूज करते हैं और परचेस रिटर्न के लिए हम डेबिट नोट का यूज करते हैं। To define a ledger it is mandatory to maintain. अगर आप किसी भी लेजर को डिफाइन करना चाहते हैं तो क्या मेंटेन करना मैंडेटरी हो जाता है? करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर, ग्रुप को मेंटेन करना मैंडेटरी हो जाता है किसी भी लेजर को डिफाइन करने के लिए। What is the shortcut key to select a company? अब अगर आप किसी भी इस कंपनी को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो उसका शॉर्टकट की क्या होता है? करेक्ट आंसर होगा फर्स्ट नंबर, फंक्शन की F1 आपको प्रेस करना होगा किसी भी कंपनी को सिलेक्ट करने के लिए। In Tally what is the shortcut key to change the date of transaction? अगर आप कोई भी ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, ट्रांजैक्शन मतलब लेन देन कर रहे हैं, अगर आप उसका डेट चेंज करना चाहते हैं तो किस शॉर्टकट की का यूज करके करेंगे? करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर, F2 आपको प्रेस करना होगा तो वहां पे आपको डेट चेंज करने का एक बॉक्स आएगा, उस पे जो भी डेट आप डालना चाहते हैं डाल दीजिएगा। To select configuration screen we should press. अगर आप कॉन्फ़िगरेशन स्क्रीन को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आपको क्या प्रेस करना चाहिए? करेक्ट आंसर होगा डी नंबर, F12 का यूज करके आप कॉन्फ़िगरेशन स्क्रीन को सिलेक्ट कर सकते हैं। Alt plus D is use to, Tally में अल्ट प्लस डी किस लिए यूज किया जाता है? करेक्ट आंसर है इसका third number, delete any voucher. किसी भी वाउचर को डिलीट करने के लिए Tally में हम अल्ट प्लस डी का ही यूज करते हैं।
Tally has been developed using, इनमें से किस ऑप्शंस का यूज करके Tally डेवलप हुआ था? करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर, सी प्लस प्लस का यूज करके ही Tally हमारा इंट्रोड्यूस हुआ था। Which menu appears after starting Tally for the first time. देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है कि जैसे ही हम Tally स्टार्ट करते हैं, Tally स्टार्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट मेनू कौन सा हमारे सामने आता है? करेक्ट आंसर होगा second number, company info. Which option from company info menu is select to create a new company in Tally. Question समझिए, कह रहा है कि कंपनी इन्फो मेनू से आप किस ऑप्शंस को सिलेक्ट करेंगे न्यू कंपनी क्रिएट करने के लिए Tally में। करेक्ट आंसर होगा फोर्थ नंबर, क्रिएट कंपनी आपको सिलेक्ट करना होगा न्यू कंपनी क्रिएट करने के लिए। Which option is used in Tally to make changes in created company. अब आपने कंपनी तो बना लिया, अब अगर आप उस कंपनी में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तब किस ऑप्शंस का यूज करके करेंगे? करेक्ट आंसर होगा इसका थर्ड नंबर, अल्टर पे आपको जाना होगा। अल्टर का यूज करके ही आप Tally के किसी भी कंपनी में कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं। Which ledger is created by Tally automatically as soon as we create a new company. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि जैसे ही हम न्यू कंपनी क्रिएट करते हैं Tally में, ऐसा कौन सा लेजर है जो अपने आप तुरंत क्रिएट हो जाता है? करेक्ट आंसर होगा fourth number, A and B both, यानी कि कैश, प्रॉफिट एंड लॉस, ये दो लेजर अपने आप तुरंत ही Tally बनते ही, Tally कंपनी क्रिएट होते ही क्रिएट हो जाते हैं। Which option is used to move from one company to another when more than one companies are open? Question ये कह रहा है कि जब हम Tally पे काम करते हैं, एक से ज्यादा कंपनी एट अ टाइम पे ओपन हो तो आप एक कंपनी से दूसरे कंपनी में मूव करने के लिए किस ऑप्शंस का यूज करके करेंगे? करेक्ट आंसर होगा सी नंबर, सिलेक्ट कंपनी आपको करना होगा। एक एग्जांपल से समझिए, ए बी सी नाम की तीन कंपनी ओपन है। आप कंपनी ए से बी में जाना चाहते हैं तो आप बी कंपनी को कीजिएगा सिलेक्ट और प्रेस कीजिएगा एंटर, तो वो ओपन हो जाएगी। Dash godown facility is available in Tally. क्या गोडाउन फैसिलिटी Tally में अवेलेबल है? ट्रू या फॉल्स? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? फर्स्ट नंबर, ट्रू। हाँ, Tally में गोडाउन फैसिलिटी अवेलेबल है। देखिए यही क्वेश्चन एग्जाम में इस तरह से भी पूछा जाता है कि क्वेश्चन सेम रहेगा लेकिन ऑप्शंस को चेंज कर दिया जाएगा और पूछा जाएगा सिंगल या मल्टी। इट मीन्स Tally में मल्टी गोडाउन फैसिलिटी अवेलेबल है या सिंगल गोडाउन फैसिलिटी अवेलेबल है, तब इसका करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर, Tally में मल्टी गोडाउन फैसिलिटी अवेलेबल है। तो दो क्वेश्चन बना, पहला ये कि हाँ ट्रू, Tally में गोडाउन फैसिलिटी अवेलेबल है। सेकेंड क्वेश्चन ये बना कि मल्टी गोडाउन फैसिलिटी अवेलेबल है। आगे बढ़ते हैं। F1 is used for changing current configuration. क्या ये सही है कि हम F1 का यूज करके करंट कॉन्फ़िगरेशन को चेंज करते हैं? करेक्ट आंसर क्या होगा? सेकेंड नंबर फॉल्स। नहीं, ये स्टेटमेंट गलत है। Multi ledger creation is possible in Tally. क्या Tally में मल्टी लेजर क्रिएट कर सकते हैं, पॉसिबल है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? फर्स्ट नंबर ट्रू। हाँ, ये पॉसिबल है कि हम Tally में मल्टी लेजर क्रिएट कर सकते हैं। Allocation against bill are done automatically, true और फॉल्स? करेक्ट आंसर होगा ट्रू। हाँ, ये स्टेटमेंट ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद, Tally सपोर्ट्स ट्रेडिंग इन्वेंट्री. क्या Tally ट्रेडिंग इन्वेंट्री को सपोर्ट करता है या नहीं? इसका भी करेक्ट आंसर होगा फर्स्ट नंबर ट्रू। हाँ, Tally ट्रेडिंग इन्वेंट्री को सपोर्ट करता है। Unit of measurement is used for calculation of stock. Question ये कह रहा है कि क्या जो यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट होता है वो स्टॉक को कैलकुलेशन करने के लिए यूज किया जाता है या नहीं? करेक्ट आंसर क्या होगा? फर्स्ट नंबर ट्रू। हाँ, ये स्टॉक के कैलकुलेशन के लिए ही यूज किया जाता है। F six used for purchase voucher और नॉट. क्या Tally में एफ सिक्स परचेस वाउचर के लिए यूज होता है, ट्रू या फॉल्स? करेक्ट आंसर होगा second number false. F six purchase voucher के लिए यूज नहीं होता है। इस क्वेश्चन को एग्जाम में ऐसे भी पूछ सकता है, for which voucher F six used, किस वाउचर के लिए हम एफ सिक्स का यूज करते हैं? तो यहाँ पे है चार ऑप्शंस, करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर रिसिप्ट वाउचर के लिए हम Tally में एफ सिक्स का यूज करते हैं। The numbers of pre defined ledgers in Tally are. Tally में प्री डिफाइंड लेजर्स के कितने नंबर होते हैं? तो करेक्ट आंसर होगा ए नंबर, दो प्री डिफाइंड लेजर होते हैं Tally में। Tally program files are store in. Tally की जो प्रोग्राम फाइल होती है वो किसमें स्टोर होती है? करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर, एप्लीकेशन डायरेक्टरी में Tally की प्रोग्राम फाइल स्टोर होती है। लेकिन अगर एग्जाम में पूछे कि Tally की डेटा फाइल किसमें स्टोर होती है, तब आप करेक्ट आंसर पे लगाएंगे फर्स्ट नंबर, डेटा डायरेक्टरी में डेटा फाइल स्टोर होती है किसकी? Tally की। In general the financial year from shall be from. किसी भी साल में फाइनेंशियल ईयर कब स्टार्ट होता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा A number, first April of any year. किसी भी साल के फर्स्ट अप्रैल से फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है और वो खत्म होता है इकतीस मार्च को।
Salary account comes under which head? किस हेड के अंडर में सैलरी अकाउंट आता है Tally में? तो इसका करेक्ट आंसर होगा फोर्थ नंबर, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में आता है salary account. To get payroll report choose. अगर आप Tally में पेरोल रिपोर्ट को पाना चाहते हैं, लाना चाहते हैं, चूज करना चाहते हैं तो किस ऑप्शंस का यूज करके आप करेंगे? तो इसका करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर। आपको जाना होगा गेटवे ऑफ Tally, फिर आप जाइएगा डिस्प्ले में, फिर पेरोल रिपोर्ट्स में। ये पेरोल रिपोर्ट्स के जाने का पाथ है। BOM रिप्रेजेंट, Tally में BOM का क्या मतलब है, क्या रिप्रेजेंट करता है? इसका करेक्ट आंसर होगा third number, bill of materials. How many groups are pre defined in Tally? अब क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि Tally में प्री डिफाइन कितने ग्रुप होते हैं? करेक्ट आंसर होगा ए नंबर, 28 ग्रुप्स होते हैं Tally में जो प्री डिफाइन होते हैं। How many primary groups are there in Tally? Tally में प्राइमरी ग्रुप्स कितने होते हैं? इसका करेक्ट आंसर होगा सी नंबर, 15 होते हैं प्राइमरी ग्रुप किसमें? Tally में। How many secondary groups are there in Tally? आप क्या पूछ रहा है कि आपने प्राइमरी तो देख लिया, अब ये बताइए कि सेकेंडरी ग्रुप कितने होते हैं Tally में, तब इसका करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, 13 होते हैं। Which option is used to view list of primary and secondary groups in Tally? अब आपने देखा कि Tally में कितने प्राइमरी ग्रुप्स होते हैं, सेकेंडरी ग्रुप होते हैं, लेकिन आप इस लिस्ट को अगर व्यू करना चाहते हैं तब किस ऑप्शंस का यूज करके आप करेंगे? तो करेक्ट आंसर होगा first number, list of accounts में आपको जाना होगा, तब आप देख सकते हैं इनका लिस्ट को। Which menu is used to create new ledger, groups and voucher types in Tally? Question ये पूछ रहा है कि किस मेनू का यूज करके आप Tally में क्रिएट कर सकते हैं लेजर, ग्रुप्स और वाउचर न्यू। तो करेक्ट आंसर होगा थर्ड नंबर, मास्टर्स में आपको जाना होगा क्रिएट करने के लिए क्या, न्यू लेजर, न्यू ग्रुप और न्यू वाउचर। लेकिन अगर आपसे कहे कि किस सब मेनू का यूज करके आप इन सभी काम को करेंगे तब इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा ए नंबर, अकाउंट इन्फो। ये हमारा है लेजर, ग्रुप्स और वाउचर क्रिएट करने का sub menu. Which sub menu is used for voucher entry in Tally? Tally में वाउचर एंट्री करने का क्या सब मेनू है? तो करेक्ट आंसर होगा second number, accounting vouchers. ETCS means, Tally में ETCS का क्या मतलब होता है, क्या फुल फॉर्म होता है? करेक्ट आंसर होगा second number, electronic tax collected at source.
If we purchase any fixed asset in credit we can pass it from. अगर हम कोई भी फिक्स एसेट परचेस करते हैं क्रेडिट में, मतलब उधारी में, तो उसे हम कहाँ से पास कर सकते हैं? करेक्ट आंसर होगा थर्ड नंबर, परचेस मोड से। Which unit is created for stock items like grain, pulse, sugar, oil, ghee, etcetera. ये जो सभी स्टॉक आइटम्स है, जैसे पल्स है, शुगर है, ये किस यूनिट में क्रिएट किए जाते हैं Tally में? तो करेक्ट आंसर होगा थर्ड नंबर, केजीस में ये सभी आते हैं। Which of the following equation is true for balance sheet? Balance sheet का इनमें से कौन सा इक्वेशन सही है, स्टेटमेंट सही है? करेक्ट आंसर होगा first number, assets equal to liabilities plus capital. We can change the company information from. अगर आप कंपनी का कोई भी इंफॉर्मेशन को चेंज करना चाहते हैं तो कहाँ से करेंगे? इसका करेक्ट आंसर होगा सेकेंड नंबर, कंपनी इन्फो में आपको जाना होगा, फिर आप अल्टर को सिलेक्ट करके आप इन सभी काम को जितने भी चेंजेस करना चाहते हैं कर सकते हैं। Question number 49, company store options is available in. Company store option जो होता है ये Tally में आपको कहाँ पे मिलेगा? तो इसका करेक्ट आंसर है सेकेंड नंबर, कंपनी इंफॉर्मेशन में जब आप जाएंगे तो वहां पे आप कंपनी स्टोर का ऑप्शन आप फाइंड कर पाएंगे। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, we can modify an existing company from. आप जो भी Tally में कंपनी एग्जिस्ट कर रही है, बनी हुई है, अगर आप उसमें कुछ भी मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं तो कहाँ से करेंगे? करेक्ट आंसर होगा ए नंबर, कंपनी इन्फो फिर अल्टर। एक चीज ध्यान रखिएगा, Tally में अगर आप कुछ भी चेंजेस करना चाहते हैं, मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, तो आपको अल्टर ऑप्शंस में जाके ही कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो Please Like कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए हमारे Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें।